Hello everyone, I am Kapil Bhardwaj, Geography faculty with StudyIQ, welcomes all of you to the platform of StudyIQ. आपको पता है कि study iq अपनी एक लक्ष्य सीरीज चला रहे हैं आप लोगों के लिए। लक्ष्य में हम क्या कर रहे हैं, हमारा टारगेट है pt 2022 के लिए थ्रू आउट द ईयर जो आपके Current Affairs है उनको कवर करना। मोस्ट ऑफ द सब्जेक्ट आपके कवर हो चुके हैं। ये आपकी ज्योग्राफी का सेकंड लेक्चर होने वाला है लक्ष्य सीरीज के लिए। हमने प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर कुछ Current Affairs को जानने की कोशिश की थी। इसमें फिर से हम आगे बात करते हैं कि हमारे ज्योग्राफी से रिलेटेड क्या-क्या Current Affair न्यूज़ में रहे हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, हमारे लेक्चर की बात करते हैं। तो सबसे पहले आपके पास एक न्यूज़ आती है कि एक new air strip in Kerala Idukki be permanent threat to the Periyar tiger reserve. मतलब क्या हुआ है आपका, केरला के इडुकी डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक न्यू एयर स्ट्रिप जो है वो प्रपोज की गई है। मतलब एक आपका क्या बनाया जाएगा, एक एयर स्ट्रिप बनाई जाएगी जहां पे आपके एरोप्लेन्स जो हैं वो आपका लैंडिंग कर सकेंगे। ठीक है, चलिए अब ये मेनली जो है जो एनसीसी नेशनल कैडेट कॉर्प्स जो है उनके लिए प्रपोज की गई है, वो यूज करेंगे, लेकिन आने वाले टाइम पे हो सकता है और लोगों को भी इसके लिए लाइसेंस दे दिया जाए, परमिशन दे दी जाए। चलिए अब बात यह है कि ये पेरियार टाइगर रिजर्व के काफ़ी पास में है और आपको पता है कि टाइगर तो हमारे लिए काफ़ी सेंसिटिव ऑर्गेनिजम्स के अंदर स्पीसीज में आता है और इसकी प्रोटेक्शन के लिए तो गवर्नमेंट टी क्रॉस टू प्रोग्राम भी चला रही है जिसमें हमें इसकी पॉपुलेशन को डबल करना है, जो टारगेट हम अचीव कर चुके हैं। बट फिर भी अगर ऐसी कुछ डेवलपमेंट होती है तो हमारे लिए क्या होगा, एयर स्ट्रिप हमारे लिए टाइगर रिजर्व के लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। तो कुछ इन्फॉर्मेशन हमें जरूरी है किसके लिए, पेरियार टाइगर रिजर्व के लिए जानना। चलिए देखते हैं कि पेरियार टाइगर रिजर्व के लिए मेरे पास क्या इन्फॉर्मेशन है। देखिए पेरियार टाइगर रिजर्व पहले एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हुआ करता था, 1950 में उसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का स्टेटस दिया गया था। उसके बाद आपके 1978 में टाइगर रिजर्व का स्टेटस दे दिया गया था। पेरियार टाइगर रिजर्व का नाम जो पेरियार पड़ा है वो कहाँ से आया, आपके रिवर पेरियार से इसका नाम पेरियार टाइगर रिजर्व के नाम पे रखा गया है। आपकी रिवर पेरियार जो है उसी के नाम पे पेरियार टाइगर रिजर्व का नाम क्या रखा गया है, पेरियार के नाम से रखा गया है। अगर मैं पेरियार रिवर की बात करूं तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रिवर है केरला की, जिसको कि क्या बोला जाता है, लाइफ लाइन ऑफ केरला के नाम से जाना जाता है। ठीक है, पेरियार रिवर को क्या बोला जाता है, लाइफ लाइन ऑफ पेरियार के नाम से, लाइफ लाइन ऑफ केरला के नाम से इसको जाना जाता है। देखिए इसके अलावा एक मुल्ला पेरियार डैम था, वो भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा था। ये क्या होता है, मुल्ला और पेरियार दो अलग अलग रिवर हैं, दोनों के कॉन्फ्लुएंस पॉइंट पे एक डैम बना हुआ था जो कि मैनेज कौन करता था, तमिलनाडु भी मैनेज करता था, केरला में डैम बना हुआ है। इसके लिए काफ़ी ज़्यादा डिस्प्यूट हुआ था और ये भी कहाँ है, आपके इडुकी डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। ठीक है, तो ये भी क्या है, पेरियार रिवर के काफ़ी नज़दीक है, काफ़ी पेरियार टाइगर रिजर्व के काफ़ी नज़दीक है। लोकेशन वाइज अगर मैं बात करना चाहूँ तो आप लोकेशन पे देख सकते हैं, ये जो रीजन है आपका, यहाँ पे आपका पेरियार नेशनल पार्क या टाइगर रिजर्व देखने को मिल जाता है। चलिए दूसरी चीज़ मेरे पास आ जाती है वो ये है कि हमने इंडिया ने फर्स्ट डुगोंग टाइगर रिजर्व की बात की है, ठीक है, डुगोंग रिजर्व की बात की है। फर्स्ट डुगोंग रिजर्व कहाँ पे डिक्लेयर किया गया? पाक बे पे। इसलिए मेरे पास दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, एक तो डुगोंग खुद इंपॉर्टेंट हो जाता है कि ये क्या स्पीसीज है इसके बारे में जानना, और दूसरा पाक बे की लोकेशन के बारे में जानना, दोनों ही ज्योग्राफिकली इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो चलिए देखते हैं, थोड़ा सा डुगोंग के बारे में जानते हैं। आपको पता होना चाहिए डुगोंग को हम क्या करते हैं, सी काउ के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। Dugong is also named as sea cow. ये अकेला ऐसा क्या है, ओनली एग्जिस्टिंग स्पीसीज है जो कि हर्बिवोरस मैमल है, जो कि क्या करता है, एक्सक्लूसिवली सी के अंदर ही रहता है। अब मेरे पास क्या होता है, कोई भी स्पीसीज होता है उसकी स्टेटस को चेक करने के लिए, स्टेटस इन व्हाट सेंस, ये जानने के लिए कि उस स्पीसीज की कितनी पॉपुलेशन है और उस स्पीसीज की किस तरीके की डेवलपमेंट जो है वो देखने को मिल रही है, किस उस स्पीसीज की पॉपुलेशन कितनी है और स्पीसीज की डेवलपमेंट किस तरीके से देखने को मिल रही है। इसके चलते मैं तीन लिस्ट को चेक करता हूँ। क्या क्या लिस्ट है? एक तो आईयूसीएन स्टेटस देखा जाता है, ठीक है, international conservation union for conservation of nature, right. IUCN की लिस्ट को देखेंगे, रेड लिस्ट के नाम से आईयूसीएन अपनी लिस्ट निकालता है जिसमें स्टेटस स्टेटस दिया जाता है अलग अलग स्पीसीज का, उनकी पॉपुलेशन के बेस पे, उनका ट्रेंड क्या चल रहा है उसके बेसिस पे कि उनकी पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है, डिक्रीज हो रही है या कैसे चल रहा है। दूसरा मेरे पास आता है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट। इसके अंदर भी मेरे शेड्यूल हैं, पहले छह शेड्यूल हुआ करते थे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में, अभी अमेंडमेंट करके वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में चार ही शेड्यूल रह गए हैं, ठीक है। तो उन शेड्यूल के बारे में बात कर चेक करते हैं। और फिर साइट, ये एक कन्वेंशन है। ये कैसा कन्वेंशन है? इसका नाम है convention on international trade for endangered species. मतलब जो आपके एंडेंजर्ड स्पीसीज हैं या जिन स्पीसीज को कुछ प्रॉब्लम है, उनकी पॉपुलेशन नहीं बढ़ पा रही है, ड्रास्टिकली डिक्रीज हो रही है, उनके एंडेंजर्ड स्पीसीज को क्या करना है, उनके इंटरनेशनल ट्रेड के लिए कुछ कन्वेंशंस बनाने हैं। ऐसा नहीं है कि आपका डिस्क्रिमिनेटली अनडिस्क्रिमिनेटली उनका क्या होता रहे, इंटरनेशनल ट्रेड होता रहे और फाइनली वो स्पीसीज खत्म हो जाए। तो इनकी प्रोटेक्शन के लिए, स्पीसीज की प्रोटेक्शन के लिए मेरे पास तीन लिस्ट आती हैं। तो जब मैं डुगोंग की बात करता हूं तो आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इनका स्टेटस है वनरेबल कैटेगरी में। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 था जो अमेंड कर दिया गया है, उसके शेड्यूल वन में आते हैं ये। और साइट्स की जब बात करते हैं, convention on international trade for the endangered species, उसके अपेंडिक्स वन के अंदर इसको इंक्लूड किया गया है। तो ये इसका आपका वनरेबिलिटी स्टेटस है, ठीक है। ज्योग्राफिकल लोकेशंस की मैं बात करता हूं तो मेरे पास क्या है, एक पाक स्ट्रेट है। यहाँ पे पाक स्ट्रेट क्या करती है आपका, आपको पता होना चाहिए स्ट्रेट क्या होता है। स्ट्रेट एक ऐसी नैरो वाटर चैनल होता है। स्ट्रेट क्या होता है, एक नैरो वाटर चैनल होता है। ये वाटर चैनल क्या करता है, टू लार्ज वाटर बॉडीज को क्या करता है, एक दूसरे से कनेक्ट करता है। दो लार्ज वाटर बॉडीज को एक दूसरे से कनेक्ट करे एक नैरो चैनल, वही क्या कहलाएगा, स्ट्रेट कहलाएगा। तो यहाँ पे क्या आपका पाक स्ट्रेट है, जो कि इधर आपका क्या हो गया, गल्फ ऑफ मन्नार में बोलूं या फिर आपका अरेबियन सी, उधर बे ऑफ बंगाल, इसके साथ कनेक्टिविटी को शो करता है। चलिए अब दूसरी बात, एक सवाल है मेरे पास आपके लिए। मैंने आपको पहले बताया भी था, मेरे स्टूडेंट्स जिन्होंने लेक्चर्स देखे हैं ज्योग्राफी के पूरे, उनको पता भी होगा इसके अलावा सब लोगों को आपको पता होना चाहिए, अगर नहीं पता है तो मैं आपसे पूछ लेता हूं, इसका आंसर आपको पता भी होना चाहिए, आप उसको रिवाइज करके जाएंगे, ठीक है। चलिए, सवाल ये है कि जिस तरीके से मेरे पास एक नैरो चैनल है जो कि क्या कर रहा है, आपके दो लार्जर वाटर बॉडी को कनेक्ट कर रहा है, मैंने उसको स्ट्रेट बोल दिया। इसी तरीके से अगर मैं ये पूछना चाहूँ कि अगर मेरे पास दो लार्ज लैंड मासेस हैं, उनको एक narrow water, narrow channel, water channel नहीं, नैरो चैनल लैंड मास ही कनेक्ट कर रहा है, ठीक है, आपके दो लैंड मास को अगर कोई नैरो लैंड मास कनेक्ट कर रहा तो उसको मैं क्या बोलूंगा, ठीक है। दो लैंड मास को अगर आपका एक स्मॉल लैंड मास कनेक्ट कर रहा तो उसको मैं क्या बोलूंगा, वो आपको बताना है। तो चलिए, ये पाक स्ट्रेट हो गया है। फिर पाक बे आता है, जो रीजन आपका ये वाला देखने को मिल रहा है, ये पाक बे है यहाँ पे। इसके अलावा इंपॉर्टेंट है एडम ब्रिज, आपको पता होना चाहिए राम जी जब सीता जी को लेने गए थे श्रीलंका के अंदर तो एडम ब्रिज के थ्रू गए थे, ऐसा माना जाता है। और फिर मेरे पास आता है गल्फ ऑफ मन्नार रीजन, जो कि इधर वाली वाटर बॉडी का नाम होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट भाई आता है वेट बल्ब टेम्परेचर। अब ये वेट बल्ब टेम्परेचर क्या होता है? देखो, वेट का मतलब गीला हो गया तो मतलब कुछ ह्यूमिडिटी से रिलेशन कर रहा होगा टेम्परेचर का। जब भी हम ह्यूमिडिटी को टेम्परेचर के साथ मेजर करते हैं तो मेरे पास क्या कहलाता है, वेट बल्ब टेम्परेचर कहलाएगा। चलिए, अब ऐसा करते क्यों हैं हम, हमें क्या रिक्वायरमेंट हो गई कि हम टेम्परेचर को ह्यूमिडिटी के साथ मिक्स करके मेजर करने की बात कर रहे हैं, ऐसी क्या रिक्वायरमेंट है मेरे पास? तो रिक्वायरमेंट ये है कि ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर की जब हमारी बात की जाती है, ठीक है, ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर की जब हम बात करते हैं तो उस केस में क्या आता है, जैसे आप इंडिया की बात करेंगे तो इंडिया में मेनली तीन सीजन मुझे देखने को मिल जाते हैं। कौन से कौन से? एक होता है मेरे पास ड्राई विंटर, आपको पता है कि विंटर ड्राई ही होती है। एक होता है मेरे पास ड्राई समर, और एक मेरे पास होता है वेट विंटर, ठीक है। एक मेरे पास क्या होता है, वेट विंटर। तो मेरे पास तीन सीजन देखने को मिलते हैं, ड्राई विंटर, ड्राई समर और वेट विंटर। ये तीन सीजन मेरे पास देखने को मिल जाते हैं। अब दोनों ड्राई हैं, विंटर भी ड्राई, समर भी ड्राई। तो उस केस में क्या होता है, आपको मॉइस्चराइज क्रीम लगाने की जरूरत होती है when you are taking bath. जब आपने नहा धो के आए हो तो मॉइस्चराइज्ड क्रीम आप लगाते हो। Wet winter, sorry wet summer, not wet winter, winter तो वेट होती नहीं है, वेट समर है ये। तो वेट समर में क्या होता है हमारे पास, वो ऑलरेडी ह्यूमिडिटी इतनी ज़्यादा होती है एयर में कि हमारी बॉडी डीमॉइस्चराइज हो ही नहीं पाती, ठीक है। यही कंडीशन होती है जिसमें हमारे पास वेट बल्ब टेम्परेचर आता है, क्योंकि आपको पता है जो ड्राई समर है उस केस में अगर आपकी बॉडी हीटअप हो भी जाती है तो क्या होता है, स्वेटिंग के थ्रू आपकी बॉडी कूल डाउन होना शुरू हो जाती है, क्योंकि स्वेटिंग होती है, स्वेट्स इवेपोरेट करते हैं और आपकी बॉडी कूल हो जाती है। बट अब क्या होगा, आपका जब एयर पार्शल ही सैचुरेटेड है, मतलब एयर में ही अपने आप बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी है, तो उस केस में अगर आपको स्वेटिंग हो भी रही है तो वो इवेपोरेट नहीं हो पाती, जिसके चलते क्या होता है, आपको काफ़ी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है, काफ़ी अनहाइजेनिक सिचुएशन जो है वो क्रिएट हो जाती है, अनकंफर्टेबल पोजीशन में आप चले जाते हैं। तो यही क्या होता है आपका, ये सीजन होता है वेट समर का। तो यहाँ पे क्या है आपका वेट बल्ब टेम्परेचर, ऐसे ही बताया गया कि टेम्परेचर ऑफ एडियाबैटिक सैचुरेशन है, जहाँ पे हीट तो एक्सचेंज नहीं हो पा रही, सैचुरेशन पॉइंट पहुंच चुका है। सैचुरेशन क्या होता है, जिसके बाद और मॉइस्चर हम ऐड नहीं कर सकते।
Wet bulb temperature is used to measure the heat और आपकी ह्यूमिडिटी, दोनों को ही वेट बल्ब टेम्परेचर हीट को भी और ह्यूमिडिटी को मेजर करेगा। Temperature difference between the dry bulb and wet bulb depend on humidity. भाई ह्यूमिडिटी कितनी है किसी भी एरिया के अंदर उसी के ऊपर डिपेंड करेगा किसका, आपका वेट बल्ब और ड्राई बल्ब के बीच का टेम्परेचर डिफरेंस। वेट बल्ब और ड्राई बल्ब के बीच का जो टेम्परेचर डिफरेंस है वो किसके ऊपर डिपेंड करेगा, कितनी ह्यूमिडिटी है एयर पे उसके ऊपर ही डिपेंडेंसी रहेगी। नेक्स्ट आता है wet bulb temperature is always lower than the dry bulb temperature. क्या आप बता सकते हैं क्यों? वेट बल्ब टेम्परेचर हमेशा कम रहेगा ड्राई बल्ब टेम्परेचर से, ऐसा क्यों है? ऐसा क्यों है कि ड्राई बल्ब टेम्परेचर ज़्यादा होता है? ऐसा सिंपली इसलिए क्योंकि जब मॉइस्चर होता है तो मॉइस्चर हीट को एब्जॉर्ब करता है, तो इन नेट क्या होगा, टेम्परेचर राइज होने के बजाय वो अपनी स्टेट को चेंज करना शुरू कर देता है। दैट्स वाई टेम्परेचर कम रहता है लेकिन उसके अंदर हीट एनर्जी ज़्यादा रहती है। 35 डिग्री सेल्सियस जो है वो मैक्सिमम थ्रेशोल्ड माना जाता है किसके लिए, वेट बल्ब टेम्परेचर के लिए। जैसे हम ड्राई बल्ब में क्या करते हैं, हम हीट वेव डिक्लेयर करते हैं, आईएमडी हीट वेव डिक्लेयर करता है। ऐसे ही क्या होता है, वेट बल्ब में मैक्सिमम टेम्परेचर कितना होता है, 35 डिग्री सेल्सियस। इसके बाद जो टेम्परेचर है वो अनबियरेबल हो जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट बात कर रहे हैं भाई shifting of the earth axis. आपको पता होना चाहिए अर्थ का जो रोटेशनल एक्सिस है वो क्या हो रहा है, आपका शिफ्ट हो रहा है। वैसे तो आपको पता ही होगा कि मैं अगर directly north to south axis की स्ट्रेट एक्सेस से बात करूं तो अर्थ पहले ही क्या आपके टिल्टेड एक्सेस पे रोटेट करती है। कितना टिल्टेशन है अर्थ का, टिल्टेशन आपका कितना देखने को मिलता है, कितना टिल्टेशन है अर्थ का अपने एक्सेस से, कमेंट सेक्शन में बताएं कि कितना टिल्टेशन आपका देखने को मिलता है। अरे तभी तो हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे 23.5 डिग्री का क्या होता है, एंगल बनता है ना। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर तक सन कैसे पहुंचता है, क्योंकि अर्थ जो है वो टिल्टेड रोटेशन एक्सेस पे मूव कर रही है, इसलिए आपका एंगल इतना 23.5 डिग्री पे पहुंच जाता है, राइट। तो यहाँ पे क्या होगा, शिफ्टिंग ऑफ अर्थ एक्सेस की बात करेंगे तो अब क्या हो रहा है, फर्दर शिफ्ट हो रहे हैं एक्सेस, राइट। अब आपको ये लग रहा होगा कि अर्थ के एक्सेस शिफ्ट हो रहे हैं तो हो सकता है कोई भूचाल आने वाला है, कोई भूकंप आने वाला है, कोई अर्थक्वेक आने वाला है, तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, आपकी लाइफ को इससे कोई इंपैक्ट नहीं होने वाला। अब अगर नहीं होने वाला तो फिर ऐसा क्यों हो रहा है? ठीक है, देखिए लाइफ को इंपैक्ट क्यों नहीं होने वाला, क्योंकि इससे रोटेशनल एक्सेस जब चेंज होता है तो उससे डे और नाइट की लेंथ में ही फर्क आता है, इसके अलावा कुछ नहीं आता। अरे सर कैसी बात कर रहे हैं आप, हमारी डे और लेंथ, डे लेंथ जो है, नाइट लेंथ जो है वो चेंज हो जाएगी, आप कह रहे हैं लाइफ इफेक्ट नहीं होने वाली। देखिए वो सेकंड या माइक्रो सेकंड से ही चेंज होने वाली है, बहुत ज़्यादा ड्रास्टिक ऐसा नहीं चार पाँच घंटे का फर्क आ जाएगा, नो ऐसा नहीं होने वाला, उससे तो आपकी लाइफ इफेक्ट होगी, बहुत कम सेकेंड्स का ही डिफरेंस आने वाला है। उसी को क्या हो रहा है, शिफ्टिंग। अब ये शिफ्टिंग हो क्यों रही है, सबसे बड़ा सवाल। देखिए शिफ्टिंग हो रही है आपके क्लाइमेट चेंज की वजह से। नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद की अगर मैं बात करता हूं तो शिफ्टिंग तो पहले भी हो रही थी और अभी भी हो रही है, लेकिन अभी क्या है, रेट जो है शिफ्ट का वो काफ़ी फास्ट है in comparison to the previous time of nineteen nineties. इसलिए क्या होता है आपका climate change is likely The cause of recent shift in the earth axis of rotation. Climate change क्या है? Climate change is likely the cause of recent shift in the earth axis of rotation. Climate change की वजह से एक्सिस ऑफ रोटेशन चेंज हो रहा है। Each year as the globe continue to warm, hundreds of billion of tons of ice melts into the earth ocean. Earth के ओशियन में क्या होगा? Hundreds of billion of ice जो है वो मेल्ट होगी। Since 1980 the location of both the pole have moved 13 feet. 1980 से अभी तक अगर मैं बात करूं तो दोनों पोल की 13 फीट तक लोकेशन मूव हो चुकी है। मूवमेंट की अगर बात करते हैं अर्थ के एक्सिस के लोकेशन की, तो not large enough to affect the daily life. इतना मूवमेंट नहीं है कि आपकी डेली लाइफ को अफेक्ट कर सके। तो आप यहाँ देखेंगे तो आपका पता होना चाहिए कि अर्थ का एक्सिस अभी भी क्या है, टिल्टेड है। हाँ, ये तो पता ही है आपको कि अर्थ के रोटेशन की वजह से हमारे पास क्या होता है, डे और नाइट बनते हैं, नाइट और डे बनते हैं, और ये 24 आवर्स में अपना रोटेशन जो है वो पूरा करती है। अब यही जो है आपका क्या है, अर्थ का रोटेशन जो है आपके टिल्टेड एक्सिस के ऊपर है, इसलिए क्या होता है आपका सीजन जो है वो डेवलप हो जाते हैं रिवोल्यूशन के साथ साथ। The, the way the water moves around the planet of the surface is one of the factor by which the two pole drift. मतलब हमारा जो वाटर है, ओशियन वाटर जो है, क्योंकि आपको पता है कि वन थर्ड से तो लैंड मास है, बाकी टू थर्ड तो वाटर ही है। वाटर ओशियन के अंदर कैसे मूव करता है वो भी आपके पोल को डिसाइड करता है। अब क्या हो रहा है, मेल्टिंग हो रही है, वाटर इंक्रीज हो रहा है, तो ऑटोमेटिकली ये भी आपके पोल के ड्रिफ्टिंग को डिसाइड करेगा। ठीक है, पंपिंग ऑफ ग्राउंड वाटर ये भी आपको क्या करता है, कंट्रीब्यूट करता है किसके अंदर, आपके अर्थ के एक्सेस ऑफ रोटेशन को चेंज होने में। अगर मैं बात करूं 1995 से 2020 तक की, तो मुझे पता लगता है कि 17 टाइम्स क्या हो चुका है, फास्टर हो चुका है आपका ड्रिफ्टिंग। 17 टाइम फास्टर हो चुका है किसके कंपैरिजन में, प्रीवियस टाइम पे 1981 से 1995 के टाइम से कंपेयर करूं तो 17 टाइम फास्टर शिफ्टिंग जो है आपके रोटेशन और एक्सेस की देखने को मिल रही है। चलिए आगे बात करते हैं। अब मेरे पास टॉपिक आता है भाई टोटल लूनर इक्लिप्स और सुपर मून का। टोटल लूनर इक्लिप्स और सुपर मून का। देखिए लूनर इक्लिप्स होता है, सोलर इक्लिप्स होता है, तो ये क्या कंडीशंस होती हैं, सबसे पहला सवाल तो यही आता है। ठीक है, देखिए सोलर इक्लिप्स का मतलब है कि सन का ना दिखना। ठीक है, मैं अगर सिंपल भाषा में बात करूं तो सोलर इक्लिप्स जब आपके पास आ जाता है, ठीक है, जब आपके पास वर्ड आया सोलर इक्लिप्स, मतलब सन मुझे नहीं दिख पा रहा है। इस केस में क्या होगा, आपका एक डायरेक्शन में सन होगा, बीच में मून होगा और इधर की तरफ अर्थ होगा। तो क्या होगा, ये मून जो है, क्योंकि मून की अपनी कोई लाइट तो होती नहीं है, सन की लाइट को ये यहाँ से ब्लॉक कर लेगा, तो फिर क्या होगा आपका, आपका सन जो है आपको दिख नहीं पाएगा। उसके अपोजिट अगर मैं लूनर इक्लिप्स की बात करता हूं तो उस केस में क्या होगा, अब उस केस में होगा ये कि यहाँ सन होगा और यहाँ कहीं अर्थ होगा और इधर की तरफ कहीं मून होगा।
उस केस में क्या होगा, एक ऐसे एंगल एस्टेब्लिश होता है कि अब की बार सनलाइट मून पे नहीं पहुँच पा रही है, जिसके चलते मून इनविजिबल हो जाता है। तो फिर क्या होगा आपका, लूनर इक्लिप्स हो जाता है। तो फाइनली ये इक्लिप्स का सिस्टम ऐसा ही होता है कि एक चीज़ बीच में होती है, या तो मून बीच में होगा या फिर अर्थ बीच में होगा। वो आपको डिसाइड करना है कि सोलर इक्लिप्स है या फिर आपका लूनर इक्लिप्स है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक वर्ड और यूज हुआ है, लूनर इक्लिप्स तो ठीक है, इसके साथ में मेरे पास वर्ड यूज हुआ सुपर मून। ये क्या है, कोई सुपरमैन टाइप का सिस्टम है क्या? सुपर मून जो वर्ड मैं यूज कर रहा हूं ये क्या है आपका, सुपरमैन टाइप का कोई सिस्टम है क्या, या फिर कुछ अलग देखने को मिल रहा है? देखिए सुपर मून की क्या कंडीशन होती है वो यहाँ जानने की कोशिश करते हैं। A supermoon occurs when moon's orbit is closest to the earth. क्या होगा आपका, एक सुपर मून कब अकर होता है, जब आपका जो मून है वो क्लोजेस्ट टू द अर्थ हो, पहली कंडीशन। दूसरा, एट द सेम टाइम ये फुल मून की कंडीशन हो। क्या है आपका, सेम टाइम पे ही ये फुल मून भी हो और सेम ही टाइम पे ये क्या हो आपके क्लोजेस्ट टू द अर्थ हो। इससे दो एसेंस निकल रहे हैं, क्या क्या, एक तो सन का सॉरी मून का जो डिस्टेंस है अर्थ से वो फिक्स नहीं है, मतलब वो वेरिएबल है, तभी तो ये बोल रहा है कि क्लोजेस्ट हो, ठीक है भाई, अर्थ से मून क्लोजेस्ट होगा उसका क्या मतलब है, मतलब डिस्टेंस वेरिएबल है। और दूसरा मेरे पास है मून फुल हो, फुल मून का क्या मतलब है, क्या हाफ मून भी होता है? बिल्कुल होता होगा, हाफ मून, अगर ये फुल मून है तो हाफ मून जरूर होता होगा। देखिए आपने दो वर्ड सुने होंगे, एक होता है पेरीजी वर्ड, ठीक है, और एक होता है अपोजी वर्ड, ठीक है। एक होता है पेरीजी, एक होता है अपोजी। और पेरीजी वर्ड होता है जब मून क्या होता है आपके अर्थ के नियर बाई होता है, अर्थ के पास में अगर मून होगा तो उसके उसकी कंडीशन को क्या बोलूंगा मैं, पेरीजी कंडीशन। और अगर मून आपके अर्थ से दूर है, फारदेस्ट है, तो उसको उसको क्या बोलूंगा मैं, अपोजी कंडीशन। अगर आप एग्जाम में भूल जाएंगे तो P stands for pass, near by, बहुत नजदीक है। और अगर सिर्फ इंग्लिश जानते हैं तो ए स्टैंड्स फॉर अवे, दूर है। तो किसी भी इससे कोरिलेट कर सकते हैं, भूलने की कोई जरूरत नहीं है। पेरीजी और अपोजी कंडीशन होंगी, मून और अर्थ के बीच के डिस्टेंस की हम बात कर रहे हैं, अगर वो पास हैं तो वो पेरीजी कहलाएगा, अगर वो दूर दूर हैं तो उसको हम क्या बोलेंगे, अपोजी की कंडीशन को मैं नाम दूंगा। अब सवाल ये आता है कि ये पास और दूर होने से तो ठीक है, अब क्या हुआ, ये फुल मून का क्या मतलब है, ठीक है। अब सवाल ये फुल मून का क्या मतलब है। देखिए दो चीजें और आप अपनी जनरल लाइफ में देखते हैं, एक तो होता है पूर्णिमा, एक होता है अमावस्या। सॉरी अगर कुछ गलत लिखा हुआ हो, ये हिंदी का जो वर्ड है वो कुछ गलत से लिखा हो तो मुझे आइडिया नहीं है। अमावस्या तो हंड्रेड परसेंट ही गलत है, चलिए कोई बात नहीं, वो वैसे सुना होगा आपने। तो ये क्या कंडीशन होती है एक्चुअली, ये होता है फुल मून डे और न्यू मून डे। पूर्णिमा का मतलब होता है फुल मून डे और ये होता है न्यू मून डे।
अब ये क्या कंडीशन है, मतलब फुल मून डे और न्यू मून डे का क्या मतलब है? देखिए इसका मतलब सिंपल सा ये है कि अगर मैं ये कंडीशन लूँ आपसे कि यहाँ सन है और यहाँ मून है और यहाँ अर्थ है, तो आपको पता होना चाहिए अर्थ की साइड से जो मून का फेस दिख रहा है उसके ऊपर कोई भी लाइट सन से नहीं गिर रही, मून की अपनी कोई लाइट है नहीं, तो उस केस में क्या अर्थ से मून विजिबल होगा? नहीं। ये आपकी कंडीशन क्या हो गई है, अमावस्या की कंडीशन हो गई है, अमावस्या, ठीक है। ये कंडीशन क्या हो गई आपकी, न्यू मून डे की कंडीशन है। लेकिन अगर मून कहीं यहां है तो आप देख रहे हो कि यहां से सनलाइट जाएगी और डायरेक्टली मून के ऊपर गिरेगी, पूरा मून जो है मुझे विजिबल होगा। ये कंडीशन क्या होती है, पूर्णिमा की, फुल मून डे की कंडीशन होती है। तो कंडीशन दो ही है, फुल मून डे या आपका new moon day. New moon day में अर्थ और सन के बीच में आपका मून होता है, उस डायरेक्शन में आपका moon opposite to the earth होता है, अपोजिट टू द अर्थ रहेगा। तो बस यही कंडीशन होती है। तो यहाँ पे मेरे पास क्या है, अगर मैं सुपर मून की बात करना चाह रहा हूँ तो मेरे पास कंडीशन यही है कि एक तो हमारा पास क्या होना चाहिए, क्लोजेस्ट होना चाहिए, और मून क्या होना चाहिए, फुल होना चाहिए, तभी वो सुपर दिखेगा, ठीक है। देर में भी टू टू फोर आपके सुपर मून हो सकते हैं और टू टू फोर ही आपके क्या है, सुपर मून इन रो आ सकते हैं, ठीक है। When moon is near to the earth तो पेरिजी मैंने बता दिया, अदरवाइज वो ऑपोजिट कहलाएगा, ठीक है। आप ये कंडीशन देखिए, इसके अंदर आपका लूनर इक्लिप्स और सोलर इक्लिप्स आपको समझ आएगा। देखिए क्या है, अगर मेरी कंडीशन ये है कि सन यहाँ पे है, ठीक है, सन यहाँ पे है तो उस केस में क्या होगा, हो सकता है मून यहाँ पे हो और आपकी अर्थ यहाँ पे हो, या फिर हो सकता है आपका मून यहाँ पे हो और अर्थ आपकी यहाँ पे हो। जब ये कंडीशन है, पहली वाली ये वाली कंडीशन है, ठीक है, ये वाली कंडीशन है, ये ये और ये, तो ये क्या हो गया आपका लूनर इक्लिप्स। अगर आपकी कंडीशन उल्टा है, ये ये और ये, इसके बारे में क्या है, वही सोलर इक्लिप्स हो गया। तो सिंपल है कि अगर आपका मून बीच में आएगा तो सोलर इक्लिप्स कहलाएगा, उधर आएगा तो लूनर इक्लिप्स कहलाएगा, ठीक है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट यही है। अगर आपका मून बीच में आएगा तो वो सोलर इक्लिप्स कहलाएगा, और अगर वो बीच में नहीं आता है तो फिर वो लूनर इक्लिप्स की तरफ चला जाएगा। तो क्वाइट सिंपल टू अंडरस्टैंड ये हमारे पास सिचुएशन आ जाती है, ठीक है। चलिए अब देखो काला पानी रीजन, ये भी न्यूज़ में था, आपको पता होगा कि नेपाल और इंडिया के बीच में वैसे तो काफ़ी अच्छे रिलेशन है, हमारा ऐसा कोई ज़्यादा डिस्प्यूट नहीं होता है किसी चीज़ पे, बट हाँ काला पानी रीजन के चलते इंडिया और नेपाल के बीच में डिस्प्यूट देखने को मिला, ठीक है। अब काला पानी रीजन के चलते हमारे पास क्या डिस्प्यूट हुआ उसको जानने के बाद हम देखते हैं काला पानी रीजन कहाँ है और कैसे एसोसिएटेड है। देखिए ये हमारे पास ईस्टर्न मोस्ट कॉर्नर है, उत्तराखंड के पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट के अंदर लोकेटेड है, ठीक है। अब ये रीजन के प्रॉब्लम क्या थी, ये एक टेरिटोरियल डिस्प्यूट था इंडिया और नेपाल के बीच में, किसके चलते, ये रिवर काली के चलते आपका डिस्प्यूट था। तो इसमें कुछ चीज़ें हमारे पास इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, आपको पता होना चाहिए 1816 का जब टाइम था तो नेपाल और इंडिया के बीच में, मतलब Anglo Indian Anglo Nepal rivalry हुई थी, एंग्लो नेपाल राइवलरी, जिसमें नेपाल हार गया था, एंग्लो इंडियंस जो है वो जीत गए थे, मतलब ब्रिटिश जीत गए थे। तो एक ट्रीटी साइन की थी। आपको पता ही है कि ब्रिटिश का तो ये नेचर हुआ करता था, जब भी वो जीतेंगे तो ट्रीटी साइन करेंगे, चाहे वो सरिंगीपट्टनम की ट्रीटी हो, चाहे वो मैसूर की ट्रीटी हो, हैदर अली को हराओ या टीपू सुल्तान को हराया जाए, वो हमेशा मराठा को हराया जाए, आपकी सवाली की ट्रीटी कर देंगे, ठीक है, आपका ये क्या था, बंगाल को अनेक्सेशन किया जाएगा, ठीक है ना। तो आपका क्या था वो 1757 का बैटल ऑफ प्लासी जो था उसके बाद में भी ट्रीटी साइन करते। तो मतलब वो क्या करते थे, उनका सिंपल मेथड ये था कि लड़ाई करो, जीतने के बाद कुछ कंडीशन इंपोज कर दो, उसी को ट्रीटी बोला जाता था, कुछ कंपनसेशन ले लो उनसे, ये सब ट्रीटी के अंदर आता था। तो ट्रीटी यहाँ पे वही थी, ट्रीटी का नाम था ट्रीटी ऑफ सगुली, ठीक है। सगुली की ट्रीटी 1816 के अंदर आपकी नेपाल और इंडिया के बीच साइन हुई है। अब ये ट्रीटी के अंदर क्या किया गया था, ट्रीटी में ये हुआ कि जो आपकी काली रिवर है उसमें ये बोला गया नेपाल जो है आपका एडमिनिस्ट्रेशन वो काली रिवर के ईस्ट में आपका एडमिनिस्ट्रेशन चलाएगा और वेस्ट में कौन चलाएगा, वेस्ट में चलाएंगे ब्रिटिश, ठीक है। वेस्ट में ब्रिटिश का राज होगा और ईस्ट में काली रिवर के ईस्ट में किसका राज होगा, नेपाल का राज होगा। तो नेपाल को कोई प्रॉब्लम नहीं थी क्योंकि उनको ये लग रहा था कि कभी पूरा नेपाल ही चला जाए, चलिए इनको रूल करने देते हैं, हम ईस्ट में कर लेंगे वो वेस्ट में कर लेंगे, ऐसा चलता रहा था। अब क्या हुआ है आपका, the British ruler recognise Nepal's right to region fall on the east of the river Kali, ठीक है, ईस्ट ऑफ रिवर काली ये हो गया। अब dispute is mainly because of the varying interpretation. कैसे, अब देखो नेपाल को ये लगा कि इंडियन गवर्नमेंट तो बहुत स्मूथ है, इसके साथ में हम कर सकते हैं, क्योंकि ब्रिटिश को बोला जाता है कि ईस्ट तो वैसे है वेस्ट तो वैसे है, तो वो कहते हैं कि चलो तुम पूरा ही छोड़ दो। अब यहाँ क्या हुआ है, नेपाल की अब आर्ग्यूमेंट शुरू हो गई है। नेपाल का ये कहना है कि भाई देखो ईस्ट और वेस्ट जो हम मेजर करेंगे ना, ये सोर्स ऑफ रिवर से मेजर करेंगे। अगर आप यहाँ थोड़ा मैप पे देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि काला पानी रीजन ये है और आपकी रिवर ये कहना चाह रहे हैं कि भाई हम क्या करेंगे, सोर्स से मेजर करेंगे कि अगर रिवर यहाँ से ओरिजिनेट हो रही है ना तो यहाँ से ईस्ट और वेस्ट देखा जाएगा। होना ये चाहिए कि ईस्ट और वेस्ट कैसे होना चाहिए, जैसे जैसे आपकी रिवर फ्लो कर रही है ईस्ट इधर ईस्ट इधर हो गया, वेस्ट इधर हो गया, बस बात सिंपल है। तो इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन का कहना है कि भाई देखो ये इंटरप्रिटेशन ऐसे नहीं थी, आपके सोर्स से कोई लेना देना नहीं है, ये रिवर का ही ईस्ट वेस्ट है और नेपाल का कहना है कि ईस्ट वेस्ट इसका है, किसका, सोर्स रीजन का। सोर्स रीजन के हिसाब से काला पानी कहाँ आता है, आपके नेपाल में आता है, और अगर रिवर के फ्लो का देखा जाए तो काला पानी रीजन किस में आएगा, इंडिया में आएगा। बस यही डिस्प्यूट था। तो रिवर काली से रिलेटेड ये डिस्प्यूट जो है आपका यहाँ पे आ जाता है, इसको आप याद रखेंगे, ठीक है। तो हो सकता है ये पूछे काला पानी रीजन जो है वो किसके बीच में, दो कंट्री के बीच में डिस्प्यूट है, तो वो इंडिया और नेपाल के बीच में है। चलिए नेक्स्ट भाई हमारे पास आपको पता ही कि रशिया और यूक्रेन का तो बहुत घमासान युद्ध चल रहा है और युद्ध के चलते चलते क्या हो रहा है, काफ़ी सारी कंट्रीज अपनी पोलराइजेशन की तरफ बढ़ रही हैं, ठीक है। तो ये वर्ल्ड वॉर की कंडीशन तो आप भूल जाओ कि ऐसा तो कुछ नहीं होने वाला, लेकिन हाँ एक कंट्री न्यूज में आ जाता है इसके चलते जिसका नाम है बेलारूस, ठीक है। क्या होने वाला है, कैसे होने वाला है, शशांक सर काफी अच्छी डिस्कशन ले लेते हैं इसके ऊपर। मैं थोड़ा सा ज्योग्राफिकल एस्पेक्ट को यहाँ पे कवर करना चाह रहा हूँ, एक फोकस पॉइंट आपका देखना चाह रहा हूँ इसके ऊपर। सिर्फ यही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो ज्योग्राफिकल एस्पेक्ट से क्वेश्चन आपके लिए बनाया जा सकता है। वो क्या है आपका, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है आपकी एक कंट्री है बेलारूस। ये कंट्री जो है ये भाई रशिया को फेवर करता है, ठीक है। कंडीशन अभी हालात क्या है, ये कंट्री रशिया को फेवर करता है और रशिया की जो आपके वेपन्स मिलिट्री है वो यहाँ से चल के यूक्रेन के अंदर अटैक कर रही है इस बॉर्डर के चलते।
तो बेलारूस ने इसको तो मना नहीं किया, लेकिन इस लेवल तक बात पहुंच चुकी है कि बेलारूस की आर्मी भी आपके रशिया की आर्मी के साथ में मिलके यूक्रेन के साथ फाइटिंग कर रही है। अब इसके ऊपर सवाल उठ जाते हैं, तो सवाल उठते हैं तो बेलारूस उसके जवाब भी देता है, लेकिन हमें उससे कोई मतलब नहीं है। अब ज्योग्राफी की बात ये आती है कि यहाँ जो सराउंडिंग कंट्री जो आपके यूक्रेन की देख रहे हो ना आप, यूक्रेन की जो भी सराउंडिंग कंट्रीज को आप देख पा रहे हो, जिसके अंदर क्या आता है आपका बेलारूस आ गया है, उधर की तरफ तो रशिया खुद है ही, इधर पोलैंड है, स्लोवाकिया है और आपका हंगरी है, ठीक है, और रोमानिया भी है। तो इनमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल कौन प्ले कर रहा है? बेलारूस। और बेलारूस एक लैंड लॉक्ड कंट्री है भाई, बेलारूस क्या है, एक लैंड लॉक्ड कंट्री है। तो आपको हो सकता है एस्टोनिया, लाटविया, लिथुनिया, रशिया फलाना देके आपको पूछ लेगा कि इनमें से कौन सी लैंड लॉक्ड कंट्री, तो आपको पता होना चाहिए बेलारूस जो है वो रशिया के साथ पार्टिसिपेट कर रहा है, यूक्रेन से बॉर्डर टच करता है और ये क्या है, लैंड लॉक्ड कंट्री है, ठीक है। इसके लिए मैंने इसको यहाँ पे रखा है। नेक्स्ट बात करते हैं भाई अर्बन हीट आइलैंड्स की। देखिए अर्बन हीट आइलैंड जब भी जब भी गर्मी आती है तो अर्बन हीट आइलैंड अपने आप न्यूज़ में रहते हैं। अब अर्बन हीट आइलैंड के अंदर मैं आपको एक टर्म समझाना चाहता हूं बस, जो अल्बेडो है, तो थोड़ा मैं आइडिया दे देता हूं कि क्यों न्यूज़ में था। A phenomena in which certain pocket of within a city experience a higher heat led to the surrounding area. Means आपने भी महसूस किया होगा ऐसा कि अगर मैं सिटी की बात करता हूँ तो सिटी का टेम्परेचर कंपैरेटिवली आपके सराउंडिंग रूरल एरिया से ज़्यादा होता है। सिटी का टेम्परेचर कंपैरेटिवली ज़्यादा होता है आपके सराउंडिंग एरियाज से। इसी को क्या बोलते हैं हम? इसी को बोलते हैं अर्बन हीट आइलैंड, ठीक है। इसी कंडीशन को हम क्या बोलते हैं? Urban heat island. Heat basically happens due to building and houses of cities. जो आपकी बिल्डिंग्स बनी हुई है, हाउसेज बने हुए हैं, रोड कंस्ट्रक्शन जो हुआ है, इन सब के रीजन की वजह से ही आपका क्या होता है, आपकी ये हीट जो है वो बेसिकली डेवलप हो जाती है, ठीक है। अब इसके लिए एक टर्म आ जाती है अल्बेडो। ये अल्बेडो क्या होता है? देखिए अल्बेडो क्या होगा, किसी भी सरफेस के ऊपर जब आपका इंसोलेशन गिरता है, मतलब सनलाइट आती है, तो कुछ सनलाइट रिफ्लेक्ट भी होती है। मैं आपको दो एग्जांपल देता हूं। मेरे पास ए सरफेस है और मेरे पास बी सरफेस है। कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि किसका अल्बेडो ज़्यादा है। ए सेक्शन पे 100 यूनिट सनलाइट गिरी और आपकी 90 यूनिट रिफ्लेक्ट हो गई। बी सेक्शन पे आपकी 100 यूनिट सनलाइट गिरी और आपका रिफ्लेक्शन कितना हुआ, सिर्फ 30 यूनिट्स का। तो आप ये बताएं कि अल्बेडो किसका ज़्यादा है? अल्बेडो इसका ज़्यादा है। कैसे ज़्यादा है देखिए समझे। अल्बेडो क्या होता है आपका? अल्बेडो ये होता है कि जब भी आपका सरफेस सोलर एनर्जी को रिफ्लेक्ट करता है, ठीक है, क्या करेगा, सोलर एनर्जी को रिफ्लेक्ट करेगा सरफेस, तो अल्बेडो क्या होगा, वेरीज करता है जीरो से वन के बीच में। हो सकता है सबको रिफ्लेक्ट कर दे, हो सकता है रिफ्लेक्ट ना भी करे। तो ये वन वाला परफेक्ट सरफेस होगा, जीरो वाला इम्परफेक्ट सरफेस होगा। भाई अगर आपका रिफ्लेक्शन सनलाइट का नहीं हुआ तो एब्जॉर्प्शन हुआ होगा, और एब्जॉर्प्शन हुआ होगा तो नेट में टेम्परेचर इंक्रीज होना नेचुरल है। नेट में टेम्परेचर का इंक्रीज होना वो नेचुरल है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे टेम्परेचर जो है वो बढ़िया से इंक्रीज हो जाएगा। इसी को अल्बेडो कहते हैं। अब आपको क्या है कि जो कॉन्क्रीट फ्लोर होता है, जो सीमेंटेड फ्लोर होता है, उसका अल्बेडो काफ़ी ज़्यादा होता है, ठीक है। सीमेंटेड फ्लोर का अल्बेडो क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा होता है। अब जब सीमेंटेड फ्लोर का अल्बेडो ज़्यादा होगा तो आप समझ सकते हैं उस केस में क्या होगा, एब्जॉर्प्शन ज़्यादा होगा।
सॉरी सीमेंटेड फ्लोर का अल्बेडो कम होता है, मैं उल्टा बोल गया, सीमेंटेड फ्लोर का अल्बेडो कम होता है तो एब्जॉर्प्शन ज़्यादा होगा, इसीलिए आपकी हीटिंग होती है। और उसके अपोजिट अगर मैं बात करूँ स्नो सरफेस, जो स्नो होती है वो सरफेस का अल्बेडो काफ़ी ज़्यादा होता है, मतलब काफ़ी सारी लाइट को रिफ्लेक्ट कर देता है। अब वो ऐसा होगा तो वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे हमें गोगल्स पहनने की रिक्वायरमेंट होगी। जब भी आप घूमने जाएंगे तो अपने गोगल्स को साथ में लेके जाना, क्योंकि रिफ्लेक्शन इतना ज़्यादा होता है, सारी चीज़ें रिफ्लेक्ट ही हो रही हैं, एब्जॉर्प्शन कुछ हो ही नहीं रहा। इसी कॉन्सेप्ट पे इग्लू काम करते हैं, मतलब जो स्नो के घर बनाते हैं ना वो इसी कॉन्सेप्ट पे काम करते हैं। कैसे, हमने घर बना दिया स्नो से, अब क्या होगा, थोड़ा सा हीट अप किया, वही हीट एब्जॉर्ब होने की बजाय बस उस एटमॉस्फेयर में घूमती रहेगी। अब जब घूमती रहेगी तो ऑटोमेटिक सी बात है वो घर क्या रहेगा, गर्म रहेगा। ठीक है, वो घर क्या रहेगा, गर्म रहेगा। तो यहाँ कुछ आप देख सकते हैं इस तरीके से हमारा इंसुलेशन आता है। मैंने हीट बजट तो आपको पढ़ाया हुआ ही है, तो उसमें अलग अलग ऑब्जेक्ट का अलग अलग लेवल पे अल्बेडो देखने को मिल जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अभी अर्थक्वेक मैनेजमेंट की बात करते हैं। आपको पता होना चाहिए कि 6.4 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक जो है आसाम में रिसेंटली देखने को मिल गया था, जिसके चलते हमारे पास अर्थक्वेक न्यूज में आ जाता है। तो अर्थक्वेक क्या होता है, एक सीरीज ऑफ वाइब्रेशन होते हैं अर्थ के सरफेस पे caused by the seismic waves due to the sudden rupture within the earth crust. अगर अर्थ क्रस्ट में सडन रप्चर हो जाता है, उससे हमारे पास सडन वाइब्रेशंस जो आते हैं ये आपके अर्थक्वेक का रीजन होते हैं। आपको पता होना चाहिए अर्थक्वेक के अंदर दो पॉइंट होते हैं, एक जो सेंटर पे इंटीरियर में होता है उसको फोकस बोलते हैं, और जो बाहर अपवर्ड डायरेक्शन में होता है उसको एपी सेंटर बोलते हैं। एपी सेंटर ऐसा पॉइंट है जिसपे मैक्सिमम मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक जो है वो पहुंच जाता है, क्योंकि ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस पे होता है। अगर मैं इंडिया की बात करूं तो इंडिया को सिस्मिक जोन्स के अंदर डिवाइड किया हुआ है। जोन टू, थ्री, फोर के अंदर चार डिवीजन मेरे पास आ जाते हैं। आपको पता होना चाहिए जोन टू जो है वो लो रिस्क जोन होता है, जोन थ्री उसके अंदर मॉडरेट रिस्क होता है, जोन फोर में हाई रिस्क जोन होता है, और जोन फाइव जो है वो वेरी हाई रिस्क जोन के अंदर आता है। जोन फाइव क्या होगा आपका, वेरी हाई रिस्क जोन के अंदर आ जाता है। तो इंडिया के ज्योग्राफिकल रीजन की बात करूं तो जोन टू में मेरे पास फोर्टी परसेंट एरिया आता है, जोन थ्री में थर्टी परसेंट एरिया आता है, जोन फोर की बात करूं तो सेवनटीन परसेंट इंडिया का एरिया और टेन परसेंट एरिया हमारा जोन फाइव में आता है। जो हिमालयाज वाला रीजन है ना वो सारा जोन फाइव में है, प्लस में आपका जो ये क्रीक वाला रीजन है वो भी जोन फाइव में आता है। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट बात करते हैं हम क्लाउड बर्स्ट की, क्योंकि क्लाउड बर्स्ट भी देखने को मिला था। आपको पता ही कि उत्तराखंड के अंदर काफी हैवी फ्लड आ गया था, तो observance of cloud burst in Uttarakhand Chamoli Tehri district के अंदर देखने को मिला था। चमोली डिस्ट्रिक्ट के अंदर, टेहरी और रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट के अंदर भी आपका क्लाउड बर्स्ट देखने को मिला था। तो ये क्लाउड बर्स्ट होता क्या है, देखिए क्लाउड बर्स्ट क्या क्या है, छोटे से टाइम में काफी हैवी रेनफॉल का हो जाना, सडन एक्सट्रीम रेनफॉल का हो जाना ही क्या कहलाता है आपका, over a limited area in a short span of time, वही क्लाउड बर्स्ट कहलाएगा। ठीक है, क्या हो रहा है आपका क्लाउड बर्स्ट क्या है, एक सडन और एक्सट्रीम रेनफॉल का हो जाना कब आपके लिमिटेड एरिया के अंदर शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम में, वही क्लाउड बर्स्ट कहलाएगा। ठीक है, अब देखो ये सब डिजास्टर आती हैं उसको कौन मैनेज करता है, एनडीएमए मैनेज करता है, क्योंकि इसके थ्रू हमें एनडीएमए को जानने की रिक्वायरमेंट है। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी जो है ये नोडल मिनिस्ट्री है जो कि रिस्पॉन्सिबल होती है इन सब ऑपरेशंस को मैनेज करने के लिए, जो कि आपके क्लाउड बर्स्ट के टाइम पे, अर्थक्वेक के टाइम पे, ये सब जो होते हैं उसी के टाइम पे। यहाँ पे एक डायग्राम मैंने दिखाया हुआ है जो क्या करता है आपका, ये दिखाता है कि कैसे क्लाउड बर्स्ट होता है। देखिए धीरे धीरे आपका वार्म एयर अपलिफ्ट होती है, आपका कंटिन्यूस राइज होता है, एक लार्ज एयर मास जो है वो आपका कंसंट्रेट होना शुरू हो जाता है। जब लार्ज एयर मास कंसंट्रेट होके किसी वैली में ट्रैप हो जाता है तो उस केस में क्या होता है, उसी स्टेगनेंट प्लेस पे काफी हैवी रेनफॉल जो है वो लिमिटेड टाइम में करता है, जिसको कि क्लाउड ब्रस्ट कहते हैं। इंपॉर्टेंट है, एनडीएमए इसको मैनेज करता है। चलिए अब इसके अलावा देखो अपोजिट क्या है, एक ड्रॉट्स की कंडीशन भी इंडिया में आती है, ड्रॉट की कंडीशन भी इंडिया में प्रिवेल करती है। तो आपका क्या है, reason for being in news क्यों था आपका न्यूज में, global assessment report on disaster risk reduction, ये आपकी रिपोर्ट आई। कौन देता है, UN office of disaster risk reduction, UNDRR ये रिपोर्ट देता है। इस रिपोर्ट में ये बताया गया कि आपकी जो ड्रास्टर, डिजास्टर है रिलेटेड टू ड्रॉट वो बढ़ रहा है, ठीक है, डिजास्टर की फ्रीक्वेंसी जो है रिलेटेड टू ड्रॉट वो फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है। नो यूनिवर्सल एक्सेप्टेड डेफिनेशन, ऐसा कुछ नहीं है कि ड्रॉट की कोई यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस है कि भाई टेन सेंटीमीटर से नीचे अगर आया रेनफॉल तो ड्रॉट कहलाएगा। एरिया टू एरिया डिपेंड करता है। जैसे कुछ एरिया ऐसे भी होते हैं जिनमें हंड्रेड सेंटीमीटर रेनफॉल होता है, अगर उस केस में सिक्सटी सेंटीमीटर रेनफॉल हुआ तो भी उसको ड्रॉट बोला जा सकता है। लेकिन कुछ एरिया तो ऐसे भी होते हैं जिनमें दस सेंटीमीटर रेनफॉल होता ही नहीं है, तो वो एरिया टू एरिया वेरिएबल होता है drought. Difficult to determine beginning और end of the drought episode, क्यों? क्योंकि हम कैसे बोलेंगे ड्रोट आज से शुरू हुआ है? भाई ड्रोट आज से शुरू नहीं हुआ, ड्रोट तो एक बहुत बड़ा कॉन्सिक्वेंसेज होता है, काफी लंबे टाइम तक अगर रेनफॉल नहीं हो रहा है तो उसी का तो कॉन्सिक्वेंस ड्रोट होता है। तो ऐसे कोई डिफाइन नहीं होता कि ड्रोट कब से शुरू हुआ है। And no indicator और index which can precisely forecast और एडवेंट की आपका ड्रोट आने वाला, ऐसा कोई इंडिकेटर भी हमारे पास एज सच नहीं होता है, ठीक है। लेकिन अगर इंपैक्ट की बात करूं ड्रोट की तो इंडिया पे काफी सीवियर इंपैक्ट ड्रोट का देखने को मिल जाता है। आपको पता ही है कि हमारे पास क्या है, एग्रीकल्चरल कंट्री है इंडिया, जिसके चलते क्या होता है, ड्रोट जो है डायरेक्टली आपके 1.5 बिलियन पीपल को क्या करती है, सो फार अफेक्ट कर चुकी है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं 700 मिलियन पीपल जो है एट रिस्क हैं, जो कि आपके ड्रोट की वजह से बाय 2030 क्या होंगे, आपके डिस्प्लेस हो जाएंगे, ठीक है। 700 मिलियन पीपल ड्रोट की वजह से 2030 तक डिस्प्लेस हो चुके होंगे। Two third of the world will be under water stress, कब तक, 2025 तक। 2025 तक पहुंचते पहुंचते टू थर्ड जो है वर्ल्ड के अंदर पीपल क्या होंगे, वो वाटर स्ट्रेस के अंदर होंगे। Effect of the severe drought on the India's gross GDP, हमें पता लगता है कि हमें टू टू फाइव परसेंट का जीडीपी का नुकसान होता है, किसकी वजह से, ड्रोट की वजह से, ठीक है। टू टू फाइव परसेंट का जीडीपी नुकसान होता है।
Over dependency on the groundwater resources and lack of the water retaining structure have significantly increased the vulnerability in cities during the severe drought events. आपको भी पता है कि देखिए हमारे पास ग्राउंड वाटर का एक्सट्रैक्शन काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग हम करते नहीं है इतने ज़्यादा, इसके चलते जब ड्रोट आती है तो हमारी सिटीज़ में भी काफ़ी ज़्यादा सीवियर प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। Deccan region sees the highest frequency of drought, ठीक है, more than six percent region Deccan region के अंदर ड्रोट जो है वो देखने को मिल जाती है, ठीक है, of the severe drought all over India. क्यों होता है था? Significant drought condition are found once in every three year in the Deccan plateau, leading to the large scale of migration and the desertification. हर उसमें मैं बोलूँ तो हर तीन साल में अच्छी सीवियर ड्रोट जो है सदर्न पेनिनसुला में हो जाती है, जिसके चलते लार्ज डिस्प्लेसमेंट या डेजर्टिफिकेशन जो है वो देखने को मिल जाता है, राइट। अब ड्रोट की टेक्निकलिटी पे अगर हम आते हैं तो क्या होगा, ड्रोट का मतलब क्या होगा, लैक ऑफ प्रेसिपिटेशन, जैसे कि रेन है, स्नो है, किसी भी फॉर्म में प्रेसिपिटेशन हो रहा है, उसका लैक होना ही आपका क्या कहलाएगा, ड्रोट कहलाएगा। दो कारण से हो सकता है, कुछ नेचुरल कारण भी होते हैं, कुछ आपके ह्यूमन एक्टिविटीज इंड्यूस्ड रीजन भी होते हैं जिनसे ड्रोट आता है, ठीक है। अगर मैं ड्रोट की बात करूं तो इंडिया में तीन क्लासिफिकेशन ड्रोट के होते हैं, एक होता है मीट्रोलॉजिकल ड्रोट, एक होता है हाइड्रोलॉजिकल ड्रोट और एक होता है एग्रीकल्चरल ड्रोट। मीट्रोलॉजिकल ड्रोट का क्या मतलब है? It is defined as the deficiency of precipitation from expected और normal level over the extended period of time. It said to occur when the season rainfall is received less than 25% of its long term average, ठीक है। अगर मेरे पास ये मीट्रोलॉजिकल ड्रोट में क्या होगा, सिंपली यहाँ पे डेटा हम देखेंगे कि लास्ट कुछ ईयर्स के अंदर हम क्या कर रहे हैं, लॉन्ग टर्म एवरेज का अगर 25% से कम रेनफॉल आ जाता है तो उसमें हम क्या कर देंगे, ड्रोट डिक्लेयर कर देते हैं। ये मीट्रोलॉजिकल ड्रोट है, ठीक है, मतलब मीट्रोलॉजी के हिसाब से, साइंटिफिक एग्जामिनेशन के हिसाब से ये ड्रोट कंडीशन है। It is further classified moderate drought of rainfall, जबकि डेफिसिट 26 से 50% होगा, और वो सीवियर ड्रोट होगी अगर आपका 50% से ज़्यादा नुकसान हो जाता है। लेट्स से 100 सेंटीमीटर रेनफॉल हो रहा था, अब हुआ 75 या 70, तो 25 से 50 के बीच में है, तो ये फिर मेरे पास क्या कहलाएगा आपका, ये ड्रोट जो है वो कहलाएगा सीवियर ड्रोट, अगर अगर वो एक्सीड कर गया 50% से, ठीक है। तो मेरे पास मॉडरेट ड्रोट होता है, सीवियर ड्रोट होता है। एक कंडीशन मॉडरेट ड्रोट है अगर वो आपका 20% ही रेनफॉल हो पाया है, थर्टी सेवेंटी परसेंट नुकसान हो गया है, रेनफॉल हुआ ही नहीं, तो फिर वो सीवियर ड्रोट में आ जाएगा। दूसरा ड्रोट होता है भाई हाइड्रोलॉजिकल ड्रोट। ये क्या होता है? It defined the deficiency in the surface and subsurface water supplies leading to a lack of water for the normal and the specific need. मतलब हमारे पास क्या हो गया, ये रेनफॉल के साथ साथ में आपका जो सबसर्फेस वाटर है उसको भी इंक्लूड करेगा। अगर किसी एरिया में जो वाटर रिक्वायरमेंट है लोगों की वो फुलफिल नहीं हो पा रही, मतलब उतना पानी नहीं आया जितनी लोगों की रिक्वायरमेंट है, तो वही क्या कहलाएगा, हाइड्रोलॉजिकल ड्रोट कहलाएगा।
नेक्स्ट मेरे पास आता है एग्रीकल्चरल ड्रोट। ये क्या होता है? It is triggered by meteorological and hydrological drought occurs when the soil moisture और the rainfall inadequate during the crop growing season. मतलब अब क्या हो गया है, अब रेनफॉल की बात नहीं है, अब हमें ये पता लगा है कि ऐसी ड्रोट, ये ड्रोट आने के बाद एग्रीकल्चर ड्रोट आता है जिसमें मॉइस्चर आपके सॉइल में भी खत्म हो जाता है। सॉइल का मॉइस्चर भी क्या हो गया आपका, खत्म हो चुका है, जिसके चलते आपकी जो ड्रोट आती है वो क्या कहलाती है, आपका एग्रीकल्चरल ड्रोट कहलाती है। नेक्स्ट अभी अटलांटिक मेरिडोनियल सर्कुलेशन एमोक, आपको पता होना चाहिए आपके ओशियन करंट, वार्म करंट और कोल्ड करंट होते हैं। वैसे एक हमारे पास क्या होता है, अमोक होता है। सिक्स्थ आईपीसीसी की असेसमेंट रिपोर्ट आई थी, ये बताया गया कि अमोक जो है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के अंदर क्या करेगा, डिक्लाइन करेगा। तो थोड़ा अमोक के बारे में जान लेते हैं, ये क्या है, एक ओशियन करंट मूवमेंट है। फीचर की बात करूं तो flow of warm salty water in the upper layer of the ocean northward from the Gulf of Mexico. यहां से अटलांटिक मेरिडोनियल सर्कुलेशन है, Atlantic meridional circulation overturning circulation है, तो मतलब क्या हो गया, अटलांटिक मतलब मेक्सिको से आपका ये शुरू होता है। Cooling of water in the high latitude of Atlantic, ये क्या करता है, आपके एल्टीट्यूड को कूल करता है। तो मतलब क्या हो गया, अमोक की जब बात करते हैं तो वैसे तो ये ओशियन करंट है, जहाँ पे ब्लू है वो कोल्ड है, वार्म है जो रेड है वो हॉट करंट है। लेकिन जब अमोक की बात की जाती है तो यहाँ पे क्या होगा, अटलांटिक से ये सर्कुलेशन शुरू होता है, सिंकिंग ऑफ वाटर का यहाँ पे जाता है और आपके क्या करता है, राइज अप करके इंडियन ओशियन और आपके पैसिफिक को इन्फ्लुएंस करता है। तो ये आपका क्या होता है, अमोक जो है वो कहलाता है, राइट। तो होता कुछ नहीं है, आपके अटलांटिक के अंदर कोल्ड वाटर सिंक करता है और आके क्या करता है, आपके लैटिट्यूड वाइज लोअर लैटिट्यूड पे अपलिफ्ट करके वार्म करंट की फॉर्म में फ्लो करता है। तो ये सिंकिंग और सर्कुलेशन जो देखने को मिलता है, लार्ज वेव सर्कुलेशन यहाँ पे मुझे देखने को मिल जाता है, ठीक है। अब रीजन क्या है कि अमोक बोला गया कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में डिक्लाइन हो रहा है, तो डिक्लाइनिंग के पहला रीजन है भाई मोस्टली एंथ्रोपोजेनिक है, link to the global warming. आपको पता ही है कि सिंकिंग ऑफ कोल्ड करंट हो रहा था, लेकिन अगर आपकी ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी तो कोल्ड करंट उस लेवल पे सिंक नहीं हो पाएगा जिस लेवल पे आपके अमोक के लिए होता है। दूसरा, fresh water from the melting Greenland ice sheets and the Arctic region. Yes, देखिए फ्रेश वाटर जैसे जैसे आइस मेल्ट होगी फ्रेश वाटर ऐड होगा, सैलिनिटी कम हो जाएगी, सैलिनिटी कम होगी तो it make the ocean water lighter, lighter ocean water again sink नहीं करेगा। Weakening of the Gulf Stream, Gulf Stream क्या करती है, global warming lead to weakening of the Gulf Stream by 30 to 45%। इतना वीकनिंग हो गया गल्फ स्ट्रीम का। अगर आप यहाँ देखेंगे तो ये जो आपकी है गल्फ स्ट्रीम होती है, यही सर्कुलेशन को क्या करती है, मेंटेन करती है अमोक के। अब ये वीक हो जाएगी तो ऑटोमेटिकली सर्कुलेशन हमारा डिस्टर्ब हो जाएगा, ठीक है। और क्या है आपका dilution induced in to increase rainfall and the river run off. River run off वगैरह की वजह से भी क्या होता है, डाइल्यूशन जो है वो कम हो जाता है, तो डाइल्यूशन कम होगा तो ऑटोमेटिकली हमारे पास अमोक वीक हो जाएगा। तो ये हमारे कुछ करंट अफेयर थे रिलेटेड टू ज्योग्राफी जो कि इंपॉर्टेंट हैं। तो कुछ चीज़ें हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं जो आपके क्वेश्चन से पूछी जा सकती हैं। रिवाइज करेंगे इसको ताकि आप अच्छे से अपने क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पाएँ। रिक्वेस्ट है मेरी, क्योंकि रिवीजन के बाद में क्या होगा, आपको बड़े ध्यान से ऑप्शंस को पढ़ना है, कहीं ना कहीं हमने उसको डिस्कस जरूर किया होगा। चलिए फिर, thank you very much, all the very best and do best in your preliminary exam. Thanks a lot.